दिल्ली से देरदून आ रही शतापजी ट्रेन के एक कोच में अचानक भीशन आग लगे जिसके बाद ट्रेन के अंदर अपरा तफरी मज़ गई बताया जा रहा है कि ये आग शॉर्ट सर्किट की वज़ा से लगी है हाला कि इस हाथसे में किसी भी यात्री को कोई नुपसान नहीं पहुंचा है लेकिन आग लगने के बाद फॉरण ट्रेन के गाट ने फायर बिगेट को इस बात की जानकारी दिया और मौके पर पहुंचकर फायर बिगेट ने आग को बुछाने का काम शुरू कर दिया आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जिस कोच में आग लगी है उस कोच में लगबख 36 लोग सवार थे जिन्हें बचा कर दूसरे कोच में शिफ्ट कर दिया गया है बताया जा रहा है कि अभी इस मामले की जाच चल रही है कि आखिरकार आग लगने के असली वज़ा क्या थी वहीं ट्रेन को मौके पर रोक कर तुरंत बचाओ काम किया जा रहा है और इसके बारे में रेलवे के अधिकारियों को भी सूचित कर दिया गया है SP9 Newsroom की रिपो